Hello friends, welcome to all of you. G1 Education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे BPCCHN के रिगार्डेड, यानी CHO Bridge Course के रिगार्डेड हम डिस्कस कर रहे थे और स्पेशल सेशन अपन डिस्कस कर रहे थे एज अ मेंबर बनकर। चलिए बढ़ते हैं और आज के सेशन के अंदर अपन डिस्कस करेंगे सेकंड पेपर। पहला पेपर हमने लास्टली जो सेशन आपको अवेलेबल करवाया था उसके अंदर आपने देखा था पहला पेपर, यानी इंपॉर्टेंट सेशन अपन डिस्कस कर रहे हैं और पेपर का लैंग्वेज हम समझ रहे हैं, पेपर किस तरीके से आएगा, पेपर का पैटर्न क्या रहेगा, पेपर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से आएंगे वो अपन देख रहे थे। और फर्स्ट पेपर के रिगार्डेड हमने डिस्कस किया था, फर्स्ट पेपर के रिगार्डेड हमने डिस्कस किया था फाउंडेशन ऑफ कम्युनिटी हेल्थ, इसके रिगार्डेड हमने डिस्कस किया था और फर्स्ट ब्लॉक के कुछ क्वेश्चंस, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए थे और उम्मीद है सारे क्वेश्चन आपको आते हैं, उम्मीद है सारे क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे और उम्मीद है सारे क्वेश्चन आप इजीली सोल्व कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी सारा कुछ मटेरियल, सारा कुछ मैंने आपको यूट्यूब आपकी इस G1 Education पर अवेलेबल करवा रखा है। उम्मीद है अगर आप कंटिन्यू G1 Education के साथ बने थे तो बिल्कुल आपको 100% सारे क्वेश्चन आते होंगे। चलिए आज का क्वेश्चन पेपर अपन स्टार्ट कर रहे हैं। आज का अपना जो क्वेश्चन पेपर है सेकंड नंबर क्वेश्चन पेपर है और इसके अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं फाउंडेशन ऑफ कम्युनिटी हेल्थ। और स्पेशली जो इस सेशन के अंदर, इस वीडियो के अंदर आपके टॉपिक कवर किया गया है वो न्यूट्रिशन का टॉपिक कवर किया गया है, यानी न्यूट्रिशन के रिगार्डेड जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने यहाँ पर एक पेपर के रूप में आपके सामने रखे हैं। और उम्मीद है अगर ये सारे क्वेश्चन आपको आते हैं, ये सारे क्वेश्चन आप पढ़ लेते हैं, जो कि मैं आपको बता दूंगा, मैंने आपको पढ़ा दिए हैं, कुछ टॉपिक पढ़ा दिए हैं, कुछ मैं आगे आपको पढ़ा दूंगा, तो 100% आप बिल्कुल क्लियरली और फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर होंगे। चलिए बढ़ते हैं और आज के क्वेश्चन पेपर को देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं न्यूट्रिशन के रिगार्डेड। तो फॉर्मेट आप सबको पता चल ही गया है कि एग्जाम में क्वेश्चन कितने आएंगे, करने कितने हैं, सारा कुछ आपको पता चल गया। एक बार फिर से मैं मेंशन करूंगा, आपके फाइनली एग्जाम में एज अ यूनिवर्सिटी पैटर्न के अकॉर्डिंग अपन देखें, आरयूएचएस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन मिलेंगे, टोटल 8 क्वेश्चन मिलेंगे, 8 क्वेश्चन आपको मिलेंगे। उसके अंदर से आपको क्वेश्चन 6 क्वेश्चन यानी 6 क्वेश्चन आपको लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। कौन से होंगे? लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। और रिमेनिंग 2 क्वेश्चन है, रिमेनिंग 2 क्वेश्चन है वो शॉर्ट नोट बेस क्वेश्चन होंगे, शॉर्ट नोट बेसिस क्वेश्चन होंगे। तो शॉर्ट नोट्स बेसिस ये क्वेश्चन होंगे। तो ध्यान रहे 6 क्वेश्चन आपको लॉन्ग क्वेश्चन मिलेंगे और 2 क्वेश्चन आपको शॉर्ट नोट्स बेसिस मिलेंगे, जिसका आइडिया आपको लग गया होगा पहले पेपर को देखकर। अब सेकंड पेपर के अंदर अपन डिस्कस करते हैं कौन सा क्वेश्चन किस तरीके से आता है और किस क्वेश्चन के आकु-, अ, अंदर आपको क्या लिखना है, उसके अकॉर्डिंग अब आपको बताते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर रहा हूं। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर भी कर दीजिएगा, और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके से daily up to date session मिलते रहे। चलिए बढ़ते हैं।
टाइमिंग आपको पता है, तीन घंटे का टाइमिंग आपको मिलेगा। उसके अंदर आपका जो मैक्सिमम मार्क्स होगा कितने का होगा, सेवेंटी मार्क्स का आपका पेपर होगा। तीन घंटे आपको टोटल यहाँ पर मिलने वाले तीन घंटे में आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं आप सबको पता चल गया होगा। मैंने लास्टली भी बताया था और यहाँ फिर एक बार बता दूं, पांच क्वेश्चन आपको करने हैं, यानी टोटल आठ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, उनमें से पांच क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब आप उसमें से हो सकता है कोई क्वेश्चन, एक क्वेश्चन कंपलसरी भी दे सकते हैं। यहाँ पर जो मैंने लाइन लिखी हुई है, all question carry equal marks, सभी के क्वेश्चन के अंदर सभी को सही और एक समान मार्क्स मिलेंगे और सभी क्वेश्चन के अलग-अलग मार्क्स नहीं होंगे, एक जैसे होंगे। ठीक है, अब शॉर्ट नोट्स का होगा तो उसको भी रिकवर करके एक राउंड फिगर करके वहां पर मेंशन किया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर एक लाइन और लिखी जा सकती है कि क्वेश्चन नंबर एट या फिर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट या question number second are compulsory. तो पहला क्वेश्चन या एट्थ क्वेश्चन क्या हो सकता है, यहाँ पर कंपलसरी भी कर सकते हैं। तो ऐसा भी आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन केवल एक ही क्वेश्चन आपको कंपलसरी दिया जाएगा अगर दिया जाएगा तो, अदरवाइज नहीं दिया जाएगा। जहां तक मुझे लगता है कंपलसरी आपको कोई क्वेश्चन नहीं दिया जाएगा। अगर फिर भी दिया जाए तो एक क्वेश्चन आपको कंपलसरी दिया जाएगा, बाकी सेवन क्वेश्चन में से आपको फोर क्वेश्चन करने होंगे। यानी टोटली आपको कितने क्वेश्चन करने होंगे, पांच क्वेश्चन करने होंगे। अब आगे बढ़ते हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस तरीके से आएगा और बताऊंगा कि किस क्वेश्चन के अंदर कितना पेज और कितना आइडिया के थ्रू आपको लिखना होगा। चलिए बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन यहां पर मैंने मेंशन किया है। पहला क्वेश्चन है, देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, काफी अच्छा क्वेश्चन और काफी जबरदस्त तरीके से आपको बताया गया था और आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या अपने होम पेज पर जाकर प्लेलिस्ट मिल जाएगी सीएचओ कोर्सेज करके, वहां से आप उसको पढ़ सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, what is the meal planning. Meal planning क्या होती है, केवल डेफिनेशन देनी है आपको दो लाइन में, केवल डेफिनेशन देनी है दो लाइन में, और ज्यादा लिखे तो अच्छी बात है, लेकिन एटलीस्ट दो लाइन तीन लाइन आप लिखेंगे तो काम चल जाएगा। लेकिन कोशिश करें एक डेफिनेशन, डेफिनेशन तो आप जो बताया उसके अकॉर्डिंग लिखे, एक अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर लिखे। तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी लगाना है क्योंकि यूनिवर्सिटी एग्जाम आप दे रहे हैं और आरएचएस यूनिवर्सिटी स्पेशली सभी यूनिवर्सिटी में केयर जो कॉपी का पैटर्न होता है वो सेम रहता है, लेकिन आरएचएस स्पेशली आरएचएस यूनिवर्सिटी के मैं बताऊं तो थोड़ा सा आपको अकॉर्डिंग चलना होगा आरएचएस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग, क्योंकि वो मैं आपको बताता रहूंगा तो कैसे चलना है, कैसे क्वेश्चन करने हैं, कैसे रिकवर करनी है, कैसे आपकी कॉपी रिकवर करनी है। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर होंगे। चलिए यहां पर आप डेफिनेशन लिखेंगे, एक डेफिनेशन एटलीस्ट जो आपको मैंने बताई है वो लिखनी है और एक डेफिनेशन एटलीस्ट आपके पॉइंट ऑफ व्यू से लिखनी है, यानी दो डेफिनेशन आप दो दो लाइन के यहां पर लिखेंगे तो हंड्रेड परसेंट इस टॉपिक का पूरा मार्क्स आपको मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी में क्वेश्चन एट है क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन है, क्या बोला मैंने, छह क्वेश्चन आपके लॉन्ग क्वेश्चन आएँगे, इसीलिए ये लॉन्ग क्वेश्चन है। और यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन इसी के साथ जुड़ा हुआ है, explain in detail about, about the aim of meal planning. काफी अच्छी तरीके से बताया था आपको कि मील प्लानिंग की जरूरत क्यों पड़ती है, उसका क्या एम है, क्या उद्देश्य है, क्या लक्ष्य है, क्या पर्पज है, क्या ऑब्जेक्टिव्स है, सारे कुछ मैंने अच्छी तरीके से बताए थे। जरूर देखिएगा उस क्लास को, जरूर पढ़िएगा, जरूर उसका जो पीडीएफ वगैरह है वो मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, आपको ग्रुप में ऐड कर कर लिया गया है और लिंक अभी भी मैंने मेंशन कर दिया है, वहाँ से जो भी एज अ मेंबर है वहाँ से लिंक पर क्लिक करें और व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो जाए, वहाँ पर आपको इनका सबका पीडीएफ जरूर मिल जाएगा और वहाँ से उनको जरूर पढ़े और अच्छी तरीके से पढ़े, अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करें। हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मील प्लानिंग के एम आपको लिखने होंगे। एम क्या उद्देश्य है, किस पर्पज से मील प्लानिंग करनी चाहिए, अगर मील प्लानिंग बेस्ट नहीं है, मील प्लानिंग सही से नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसीलिए अपने को एम पूछा है यहाँ पर, ठीक है। उसके अलावा स्टेप ऑफ मील प्लानिंग काफी इंपॉर्टेंट है friends. Step of meal planning, meal planning के क्या-क्या स्टेप्स है जो कि फॉलो करने होंगे। I think आपको याद होगा, काफी अच्छी तरीके से ये क्वेश्चन आपने पढ़ा था, काफी अच्छी तरीके से ये टॉपिक हमने पढ़ा था, तो उम्मीद है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रख लीजिएगा, याद किया रट लीजिएगा, भेजे में घुसा लीजिएगा। अगर नहीं देखा जरूर देखिए, क्योंकि अगर ऐसे मैं उम्मीद करता हूं अगर आपने वीडियो और जो सेशन आपको अवेलेबल करवाया है कंसंट्रेशन के साथ देख लिया तो कभी भूलेंगे नहीं और 100% आप इसको सही करके आएंगे। तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट हुआ है और पहले क्वेश्चन में I think आपको समझ में आ गया किस तरीके से कहां पर क्या लिखना है, ठीक है। आगे बताएंगे धीरे-धीरे आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि किस तरीके से पेपर में क्या लिखना है, क्या क्या बताना है, क्या क्या करना है। हिंदी इंग्लिश सबका धीरे-धीरे पता चल जाएगा। अभी पॉजिटिव रहकर कंटिन्यू बने रहे G1 Education के साथ। चलिए बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। ये भी लॉन्ग क्वेश्चन होगा क्योंकि छह क्वेश्चन आपके लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन होगा। और सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा है डिफाइन न्यूट्रिशनल असेसमेंट। काफी अच्छा क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है कि न्यूट्रिशनल असेसमेंट क्या होता है, उसको डिफाइन करना है, उसको इंट्रोड्यूस करना है, उसका इंट्रोडक्शन और दो लाइन में आप इसका डेफिनेशन लिख सकते हैं कि न्यूट्रिशनल असेसमेंट क्या होता है और क्यों करते हैं न्यूट्रिशनल असेसमेंट। काफी अच्छी तरीके से हमने पढ़ा था और उम्मीद है आपको याद होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी में क्वेश्चन ऐड है क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन अपन डिस्कस कर रहे हैं। Explain in detail about the aim and method of nutritional assessment. काफी अच्छी तरीके से आपको समझाया गया था। यहां पर पूछा गया है कि न्यूट्रिशनल असेसमेंट आखिर क्यों करते हैं, उसका क्या पर्पज है, उसका क्या पर्पज है, क्या उद्देश्य उसका है कि हमें न्यूट्रिशनल असेसमेंट करना चाहिए। उसके अलावा मेथड ऑफ न्यूट्रिशनल असेसमेंट, किस किस मेथड से न्यूट्रिशनल असेसमेंट करते हैं और किस किस मेथड को बेस्ट माना गया है वो हमने डिस्कस किया था और उम्मीद है आपको याद होगा। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो अच्छे से इसको कवर करें, अच्छे से इसको पढ़े। I think second question completely समझ में आ गया होगा और इसके रिगार्डेड आप प्रैक्टिस जरूर करेंगे और जरूर इनके आंसर अपनी खुद के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखकर आप जरूर सेंड करेंगे, ताकि उसमें कुछ ना कुछ जो इम्पोर्ट इंप्रूवमेंट लाना होगा वो मैं आपको मेंशन कर दूंगा कहां पर आपको इंप्रूवमेंट लाना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Second question complete, third question पर अपन चलते हैं और थर्ड क्वेश्चन भी आप सबको पता है लॉन्ग क्वेश्चन होगा। थर्ड क्वेश्चन भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन होगा और थर्ड क्वेश्चन को दो पार्ट में मैंने डिवाइड किया है और इस तरीके से भी आपको क्वेश्चन मिल सकता है। दो पार्ट में, तीन पार्ट में, कितने भी पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन, क्वेश्चन का जो मार्क्स रहेगा वो एक के अंदर ही राउंड फिगर में रहेगा, यानी एक ही मार्क्स मिलेगा। और I think जहां तक जो पहला क्वेश्चन है उसका कैरी आउट करेगा 14 मार्क्स, 14 मार्क्स, यानी 14 नंबर का होगा एक क्वेश्चन। ठीक है, ध्यान रहे। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन ऐड भी कर सकते हैं, एक साथ भी ऐड कर सकते हैं और एबीसी करके या 1 2 3 करके कैसे भी आपको दे सकते हैं। तो ये भी लॉन्ग क्वेश्चन है, इसके अंदर दो क्वेश्चन ऐड किए हुए हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, what is the folic acid requirement in pregnant women. Pregnant women के अंदर फोलिक एसिड की रिक्वायरमेंट कितनी होती है, क्या होती है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्योंकि आप सबको पता है फोलिक एसिड की रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं होगी तो फिर रिस्क रहता है एनटीडी का, एनटीडी का न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट का रिस्क रहता है, इसलिए फोलिक एसिड की रिक्वायरमेंट। और आप सबको पता है एज अ प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद जैसे ही एंटीनेटल चेकअप के लिए यानी एएनसी के लिए, एएनसी के लिए pregnant lady health care system यानी हेल्थ केयर प्रोवाइडर के पास, डॉक्टर के पास, गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाती हैं, तो वहां पर फर्स्ट एएनसी के अंदर ही, फर्स्ट विजिट के अंदर ही उसको क्या सप्लीमेंट प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, फोलिक एसिड और आयरन सप्लीमेंट स्टार्ट कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर फोलिक एसिड का रिक्वायरमेंट प्रेग्नेंट लेडी को क्यों है, क्या है, किस तरीके से उसकी रिक्वायरमेंट रहेगी और कितना रिक्वायरमेंट रहेगा वो आपको इसके अंदर लिखना होगा। बताऊंगा मैं आपको, पढ़ाऊंगा इस टॉपिक को काफी अच्छी तरीके से और उम्मीद है आजकल के अंदर ये सेशन आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा और आप उसको पढ़ लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आया होगा। सेकंड क्वेश्चन की अपन बात करें, what is the dietary requirement during lactation. Lactation के ड्यूरिंग डाइटरी रिक्वायरमेंट क्या होती है, यानी कोई लेडी है जो कि क्या करती हैं, लैक्टेशन प्रोवाइड करती हैं, यानी अपने बेबी को क्या करती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग प्रोवाइड करती हैं, तो उसके अंदर जो डाइटरी मैनेजमेंट रहेगा, डाइटरी रिक्वायरमेंट रहेगी, यानी उसको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, वो कितना होता है क्या होता है, वो आपसे पूछा है। तो यहाँ पर क्या-क्या रिक्वायरमेंट उसको होती है, कैलोरी रिक्वायरमेंट क्या होती है, आयरन रिक्वायरमेंट क्या होती है, फोलिक एसिड रिक्वायरमेंट क्या होती है, कैल्शियम रिक्वायरमेंट क्या होती है, सभी सप्लीमेंट का यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा। तो अपन डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर कंप्लीटली इस टॉपिक को भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, fourth number question. Next question, fourth number question अपन देखते हैं, जो भी लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर ही होगा, यानी ये भी क्या होगा, लॉन्ग क्वेश्चन ही होगा, ठीक है। चलिए लॉन्ग क्वेश्चन होगा और लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर ही आप देखिए क्या क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन काफी अच्छा है और उम्मीद है आपको याद होगा। डिफाइन वीएनिंग। वीएनिंग क्या होता है, देखिए सबसे पहले तो आपने मीनिंग समझा होगा, आपने सुना होगा वीएनिंग। वीएनिंग से रिगार्डेड कंपेटिटिव एग्जाम्स में एक क्वेश्चन रिपीटली आता है कि एक बेबी को वीएनिंग कब करवानी चाहिए, एक टाइम पीरियड आपसे पूछा जाता है। तो एग्जैक्ट अपन, अपन अगर, अगर उसका आंसर दें तो सिक्स मंथ में वीएनिंग करवाई जानी चाहिए। कब? सिक्स मंथ में वीएनिंग करवानी चाहिए। और अगर ऑप्शन में, अगर रेंज में दिया हुआ है तो फोर टू सिक्स मंथ में उसमें वीएनिंग होती है। वीएनिंग मतलब एक तरीके से ब्रेस्ट फीड के अलावा एक्स्ट्रा सप्लीमेंट फीड देना, वही वीएनिंग होता है। और वो कब से स्टार्ट हो जाना चाहिए? सिक्स मंथ। और सिंगल अपन रेंज में अपन बात करें तो फोर टू सिक्स मंथ में वो स्टार्ट होती है। तो I think वीएनिंग का डेफिनेशन आपके माइंड में क्रिएट हो गया होगा कि वीएनिंग क्या होती है। बाकी डिटेल से डिस्कस करेंगे, डोंट वरी, बने रहे और बी पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव बने रहे, नेगेटिव नहीं होना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी क्वेश्चन के अंदर एड है, what are the principle in preparing complementary food supplement. अब वीएनिंग के रिगार्डेड ही एक क्वेश्चन है कि अगर वीएनिंग स्टार्ट कर दिया है तो उसके क्या-क्या प्रिंसिपल हैं कि आप सप्लीमेंट फूड है जो कि प्रिपेयर करेंगे, बेबी को सप्लीमेंट फूड प्रिपेयर करेंगे, उसके क्या-क्या प्रिंसिपल होंगे, यानी आप उसको क्या देंगे, क्या देंगे। एज ए मिल्क आता है, मिल्क कंपाउंड आते हैं, या फिर काफ़ी सारे अलग-अलग, आजकल काफ़ी सारे अलग-अलग आते हैं, तो उनमें किस तरीके से किन प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए बेबी को सप्लीमेंट्री फूड दिया जाएगा, बेबी को सप्लीमेंट फूड या कॉम्प्लीमेंट्री फूड दिया जाएगा। आई थिंक क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, आंसर अपन जानेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर। उम्मीद है आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए कंटिन्यूअसली बने रहे, आपको सारे टॉपिक्स कवर करवाए जाएंगे जो बता रहे हैं। अभी केवल अपन क्वेश्चन देख रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, पांचवा क्वेश्चन, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, जो भी क्या होगा, लॉन्ग क्वेश्चन होगा, जिसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड करके आपको मेंशन किया है। जरूरी नहीं है सिंगल क्वेश्चन के अंदर ही आपको मेंशन करके जाए, हो सकता है एक ही क्वेश्चन के अंदर तीन टॉपिक को कवर कर दे, हो सकता है एक ही टॉपिक से तीनों पूरा क्वेश्चन पूछ लिए। तो कंफ्यूज नहीं होना है, समझना है और आपको आंसर देना है। चलिए यहाँ पर मैंने दो टॉपिक यहाँ पर कवर किए हैं, एक ब्रेस्ट फीडिंग के रिगार्डेड कवर किया है, एक मिड डे मील से रिगार्डेड आपने प्रोग्राम पढ़ा होगा उसको मैंने कवर किया है। तो एक ही क्वेश्चन के अंदर अगर तीन पार्ट में डिवाइड किए तो तीन टॉपिक भी कवर कर सकते हैं और एक ही क्वेश्चन के अंदर एक टॉपिक से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसीलिए जो भी टॉपिक मैं आपको बता रहा हूं, जो भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, उसका आंसर अच्छी तरीके से आपको पढ़ना है, अच्छी तरीके से समझना है, ताकि फाइनली जो एग्जाम हो उसमें काफी अच्छी तरीके से आप पास हो। चलिए बढ़ते हैं फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ, और फिफ्थ नंबर क्वेश्चन को दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहला क्वेश्चन है what are the advantage of breast feeding. देखिए ब्रेस्ट फीडिंग का एडवांटेज आपसे पूछा है। सबसे पहले तो ब्रेस्ट फीडिंग के रिगार्डेड आप सबको पता होगा, ब्रेस्ट फीडिंग के रिगार्डेड देखिए ऐसे क्वेश्चन है, डायरेक्टली आपको लिखने ही नहीं है, डायरेक्टली आपको आंसर पर नहीं जाना है, जो पूछा है उसका आंसर नहीं लिखना है, पहले उसका इंट्रोडक्शन आपको देना है। देखिए यहां पर लिखा हुआ है what are the advantage, यानी फायदे ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग, यानी ब्रेस्ट फीड करवाते हैं उसके क्या-क्या फायदे, क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं एक बेबी के लिए या मदर्स के लिए, तो उसके एडवांटेज यहाँ पर आपको बताने हैं। तो यहाँ पर डायरेक्टली पहले आप एडवांटेज मेंशन करके नहीं बताना है, नहीं तो नंबर आपका कट किया जाएगा। यहाँ पर पहले आपको क्या करना है, इंट्रोडक्शन आपको देना है। इंट्रोडक्शन देने के बाद ही आप क्या करेंगे, एडवांटेज बताएंगे, तो आपका इंप्रेशन बना रहेगा और आपको अच्छा मार्क्स वहां पर मिलेगा। चलिए I think question समझ आया। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी का ही सेकंड पार्ट है what are the objective of mid day meal programme. Mid day meal programme के क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स है। देखिए मिड डे मील प्रोग्राम के ऑब्जेक्टिव्स यहां पर पूछे हैं, या पर्पज भी आपसे पूछ सकते हैं, या फिर गोल भी आपसे पूछ सकते हैं, या फिर एम भी आपसे पूछ सकते हैं। सारे कुछ सेम रहे, सारे कुछ सेम हैं, इसीलिए मिड डे मील प्रोग्राम काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव्स नहीं बताने हैं, गोल नहीं बताना है। सबसे पहले अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है जो टॉपिक आपसे पूछा है। यहां पर सबसे पहले आप मिड डे मील के रिगार्डेड इंट्रोडक्शन देंगे कि मिड डे मील क्या प्रोग्राम है, स्कूल लंच प्रोग्राम भी इसको बोलते हैं, और इसके रिगार्डेड जो इंट्रोडक्शन पार्ट है वो आपको बताना होगा, थोड़ा सा इसका डेफिनेशन देना होगा, और अगर आपको डेट पता है कि कब यह स्टार्ट हुआ था तो वो भी आपको मेंशन, यानी कुल मिलाकर इंट्रोडक्शन आप देंगे तो आपके क्वेश्चन के आंसर के रिगार्डेड एग्जामिनर का इंप्रेशन बढ़ेगा और आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा और फुल मार्क्स मिलेगा। तो जैसे आप इंट्रोडक्शन दे लेंगे उसके बाद आपको ऑब्जेक्टिव्स बताने हैं, जब जाकर आपको क्या मिलेगा, क्वेश्चन का सही आंसर और क्वेश्चन का सही मार्क्स मिलेगा। I think question समझ में आ गया होगा। तो पांच क्वेश्चन हमने डिस्कस किए और पांचों क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन, और सिक्स नंबर क्वेश्चन भी लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आएगा और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, आपको नींद में भी इस टॉपिक को नहीं भूलना है, एग्जाम में पूछा जाएगा, याद रखें। चलिए क्वेश्चन आपसे पूछा है, what are the causes of PEM. PEM क्या है सर? पीईएम होता है प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन, या फिर इसकी जगह पीसीएम भी लिखा हुआ आ सकता है, घबराना नहीं है, पैरासीटामोल ये नहीं है, ये है प्रोटीन कैलोरी मालन्यूट्रिशन यानी कुपोषण है, कुपोषण है। और कुपोषण के रिगार्डेड आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन में पूछा है वो नहीं लिखना है, जो क्वेश्चन में पूछा है उसका इंट्रोडक्शन देना है। इस बात को आप भेजे में बिठा लीजिएगा, दिमाग में बिठा लीजिएगा और आपको करना ही होगा। अगर मार्क्स चाहिए अच्छे से तो आपको ये करना ही होगा, और अगर चाहते हैं कि नहीं क्वेश्चन में पूछा है उतना ही हम लिखेंगे तो फिर आपको मार्क्स भी उतना ही दिया जाएगा जितना एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ यार इसको इतना ही देना चाहिए। तो ऐसा, ऐसी गलती ना करें। मैं जो कह रहा हूं, अगर टॉपिक आपसे पूछा है तो टॉपिक से रिगार्डेड इंट्रोडक्शन आपको जरूर पूछा जाएगा। अगर इंट्रोडक्शन नहीं भी पूछा है तो आपको देना होगा, क्योंकि बीच में से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो इंट्रोडक्शन आपको बताना होगा। आपको कोजेज कैसे पता, आपको कंडीशन ही पता नहीं है, कोजेज लिख रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में एग्जामिनर का भेजा चकरा जाता है और मार्क्स आपको नहीं देता है और कम देता है। इसीलिए पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है, बीच में से कोई क्वेश्चन पूछा है, तो उस टॉपिक के रिगार्डेड आपको इंट्रोडक्शन बताना है कि हाँ इसका ये मीनिंग होता है और इसको अपन इस तरीके से जानते हैं और इसमें ये होता है। ठीक है, आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर आप पीईएम प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन के रिगार्डेड डिस्कस करेंगे, इसके बारे में इंट्रोडक्शन देंगे, इसके बारे में आप एक्सप्लेन करेंगे, देन आफ्टर आप आपको जो क्वेश्चन पूछा है वो लिखेंगे। आप कहेंगे सर टाइमिंग कम पड़ गया तो, तो टाइमिंग कम कैसे पड़ेगा जब इतने सारे प्रैक्टिस सेट आपको मैं अवेलेबल करवा दूंगा, उनका प्रैक्टिस कीजिएगा, कैसे टाइम कम पड़ जाएगा। टाइम को मैनेजमेंट करते हुए आपको क्वेश्चन करना होगा, टाइम को मैनेज करना होगा और प्रैक्टिस करनी होगी ताकि आप, आपका जो हैंड है, आपका जो हाथ है वो स्पीड से चले, आपका जो हाथ है वो जल्दी से क्वेश्चन पेपर को कर ले। और आई थिंक मैं तो ये मानता हूँ आपका तीन घंटे का तो पेपर है वो टाइमिंग है, लेकिन 250 यानी ये मान के चलिए ढाई घंटे आपके लिए सफिशिएंट है इस पेपर को सोल्व करने के लिए। कोई सा भी एग्जाम हो आधा घंटा तो वो एडजस्ट करने के लिए रहता है। तो कोशिश कीजिएगा कि अपनी स्पीड को बढ़ाएं, लिखने की स्पीड को बढ़ाएं। और अगर लिखने वाला आदमी है, लिखने वाला कैंडिडेट है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ मैं कहता हूं कभी भी उसको ना तो बैक आएगा ना वो फेल होगा, हंड्रेड परसेंट यूनिवर्सिटी एग्जाम में स्पेशली। ठीक है, तो यहाँ पर पीएम के रिगार्डिंग इंट्रोडक्शन देंगे, देन उसके कोजेज आप बताएंगे। उसके बाद डिस्कस अबाउट द क्वाशियोरकर और मेरास्मस। देखिए के अंदर यानी प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन के अंदर ये दोनों बेसिकली क्वाशियोरकर और मेरास्मस डिजीज को इंक्लूड किया है, तो इनके बारे में आपको बताना होगा, इनके बारे में आपको डिस्कस करना होगा कि क्वाशियोरकर क्या होता है, मेरास्मस क्या होता है, इनके बारे में आप इनके बारे में डिफरेंस भी आप बता सकते हैं। तो इनके रिगार्डेड जो भी आपको पढ़ा, पढ़ाया जाएगा, जो भी आपको याद है वो आपको लिखना है। पहले इनका डेफिनेशन आप बताएंगे, फिर इनका कोजेज आप बताएंगे, फिर इनके क्लिनिकल फीचर्स बताएंगे, फिर इनका प्राइमरी मैनेजमेंट आप बताएंगे, प्राइमरी केयर इनके रिगार्डेड प्रोवाइड करेंगे और फिर प्रिवेंशन के रिगार्डेड आप इनको मेंशन करेंगे। देन ये टॉपिक आपका कंप्लीट होगा और तब जाकर आपको अच्छे मार्क्स कवर होंगे। चलिए आई थिंक यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और अभी तक हमने डिस्कस किए सिक्स क्वेश्चन और सारे लॉन्ग क्वेश्चन थे। अब हम शॉर्ट क्वेश्चन, दो क्वेश्चन जो रिमेनिंग बचे हुए हैं वो शॉर्ट क्वेश्चन करके आपको पूछे जाएंगे। सेवन नंबर क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है discuss briefly any four question attempt करने हैं। ये ब्रैकेट में आपको मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है। अगर नहीं मिला है तो जितने नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं, जितने क्वेश्चन आपको दिए हैं सारे करने हैं, और अगर मिलता है तो जितना बताया जा रहा है, जितना आपसे पूछा जा रहा है उतना आप करें। आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो सेवन क्वेश्चन आपको डिस्कस करना है और ब्रीफली डिस्कस करना है, एक शॉर्ट नोट बेसिस आपको लिखना है। चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन इसके अंदर मेंशन है। पहला क्वेश्चन आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, काफी अच्छी तरीके से आपको याद होगा। आईडीए आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, सबसे पहले इंट्रोडक्शन देना होगा, देन कोजेज बताने होंगे, देन क्लिनिकल फीचर्स बताने होंगे, देन डायग्नोसिस बताए तो बता देना, नहीं तो पेशेंट का असेसमेंट जरूर बताइएगा। उसके बाद मैनेजमेंट आप कर दीजिएगा, और अगर कंट्रोल नहीं है तो रेफर की कंडीशन आती है तो रेफर भी आप कर दीजिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट पूरे मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number B, nutritional policy, national nutrition policy. काफी अच्छा क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। काफी अच्छी तरीके से हमने आपको समझाया था, तब न्यूट्रिशन के स्टार्ट की थी अपने सेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है माल न्यूट्रिशन, और माल न्यूट्रिशन यानी पीईएम जो ऊपर क्वेश्चन दिया था वही क्वेश्चन है। यहाँ पर माल न्यूट्रिशन क्या होता है वो बताना है, और उसके रिगार्डेड आप पीईएम के रिगार्डेड कंप्लीट लिख सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the service package under ICDS. ICDS एक स्कीम है, इसके अंडर क्या-क्या पैकेज है, क्या-क्या सर्विस पैकेजेस होते हैं वो आपको बताने हैं। तो सबसे पहले आप सर्विस पैकेजेस नहीं बताएंगे, सबसे पहले इंट्रोडक्शन देंगे, इसका फुल फॉर्म आप लिखेंगे, इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था वो आप लिखेंगे, देन आप सर्विसेज पैकेज बता सकते हैं, जब जाकर आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, list any five function of nutrition. देखिए यहां पर क्वेश्चन पूछा है न्यूट्रिशन के रिगार्डेड कि न्यूट्रिशन के एटलीस्ट फाइव फंक्शन आप लिखने हैं, एक लिस्ट बना दिए नहीं है तो पांच लाइन लिखनी है एक तरीके से, न्यूट्रिशन के पांच लाइन लिखनी है। अब पांच आपसे फंक्शन पूछे तो पांच लाइन लिखेंगे, अब पांच लाइन लिखने में आपको पूरा नंबर नहीं मिलेगा, इसीलिए कह रहा हूं क्या करना है। ऐसा क्वेश्चन बीच में से अगर क्वेश्चन उठाया है टॉपिक में से तो फिर आपको डायरेक्टली वो नहीं लिखना है जो उसने पूछा है, वो लिखना है जो आपको लिखना है, जो मैं बता रहा हूं। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, न्यूट्रिशन क्या होता है उसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा, उसके बाद आप उसके फंक्शन मेंशन कर सकते हो और आपको अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। I think clearly समझ में आ गया होगा सेवन नंबर क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। लास्ट क्वेश्चन होता है जो भी आपका शॉर्ट क्वेश्चन होगा, यानी शॉर्ट नोट्स यहाँ पर पूछे जाएंगे। जरूरी नहीं है यहाँ पर ऐसा ब्रैकेट में लिखा रहे कि एनी फाइव, एनी फोर या एनी थ्री, कितने भी यहाँ जरूरी नहीं है फोर करने हैं, थ्री करने हैं, जरूरी नहीं लिखा रहे, ठीक है। और किसी में लिखा भी हो सकता है, किसी में नहीं भी लिखा हो सकता है, तो ऐसा जरूरी नहीं है। तो यहाँ पर अगर कुछ नहीं लिखा है मतलब सारे करने हैं, और यहाँ पर जो लिख, अगर लिखा है तो फिर जितना लिखा हो उतना आप मेंशन करें। चलिए क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है पहला, एडवांटेज ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग। देखिए breast feeding, sorry breast milk यहाँ पर पूछा है। ब्रेस्ट मिल्क के यहाँ पर आपको एडवांटेज बताने हैं। क्या बताने हैं? एडवांटेज बताने हैं, ब्रेस्ट मिल्क हो या ब्रेस्ट फीडिंग हो, दोनों के एडवांटेज आप देख लीजिएगा। तो पहले आप क्या करें, क्या करें, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आप देंगे कि ब्रेस्ट मिल्क क्या होता है, ब्रेस्ट फीडिंग क्या होती है, ब्रेस्ट फीडिंग कब इनिशियली कब स्टार्ट कर देनी चाहिए और वीनिंग टाइमिंग क्या है, ऐसा इंट्रोडक्शन आप दे सकते हैं। उसके बाद एडवांटेजमेंट आप लिख सकते हैं, यानी जो ब्रेस्ट मिल्क है उसके इंपॉर्टेंस आप यहाँ लिखने हैं, उसके बेनिफिट्स आप यहाँ लिखने हैं। आपको लिखना है कि ब्रेस्ट मिल्क है वो सारे जो न्यूट्रिशनल नीड होती हैं एक बेबी की, उसको सप्लीमेंट को जो नीड होती है उसको फुलफिल करता है और कैलोरी वगैरह, उसके अलावा इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, उसके अलावा जो भी रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करता है। I think आपको याद होगा, नहीं याद है तो आपको क्लास अवेलेबल हो जाएगी बहुत ही जल्दी, डोंट वरी। लेकिन क्वेश्चन याद होने चाहिए, क्वेश्चन किस टॉपिक से है, क्वेश्चन किस तरीके से पूछा है, समझ में आना चाहिए और आपको लिखना आना चाहिए, जो वन बाय वन आपको समझ में आ जाएगा, वन बाय वन आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, I think समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर पूछा है obesity, what is obesity. Short note आपसे पूछा है कि ओबेसिटी क्या है, शॉर्ट नोट आपसे पूछा है कि ओबेसिटी क्या है। अब ओबेसिटी के रिगार्डेड आपसे कुछ भी क्वेश्चन नहीं पूछा है, केवल मेंशन किया है ओबेसिटी। अब क्या लिखेंगे, अगर यहां देते हैं कि ओबेसिटी कि कोजेज, तो फिर कोजेज आप लिख देते। अब यहाँ कुछ नहीं दिया है तो पहले आपको क्या करना है, स्टेप से चलना है, डेफिनेशन देना है कि डेफिनेशन में ओबिसिटी क्या होता है। बीएमआई के अकॉर्डिंग आप डेफिनेशन दे सकते हैं ओबिसिटी का कि अगर बीएमआई कितना हो जाए, बॉडी मास इंडेक्स कितना हो जाए, अप्रोक्सीमेटली 30 से अबव हो जाए तो उसको ओबिसिटी के अंदर काउंट अपन करते हैं। उसके अलावा उसके कोजेज आप लिखेंगे, उसके अलावा साइन एंड सिम्टम्स तो आप लिख ही लेते हैं, वो तो है ही नहीं। उसके अलावा आप असेसमेंट करेंगे पेशेंट का, उसके अलावा आप प्रिवेंशन करेंगे कि कौन से फूड आपको नहीं लेने हैं, क्या डेली लाइफ स्टाइल आपको रखनी है, किस तरीके से लाइफ स्टाइल करनी है, एक्सरसाइज करनी है कि नहीं करनी है, घूमने जाना है कि नहीं जाना है, वो सारा कुछ आप करेंगे। और फूड पर कंट्रोल करना है कि नहीं करना है, कौन सा फूड ज़्यादा खाना है, कौन सा कम खाना है, कैलोरी फूड लेना है या कार्बोहाइड्रेट फूड लेना है, प्रोटीन फूड लेना है, उसके रिगार्डेड आप यहाँ पर मेंशन करेंगे और आपको अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। चलिए यहाँ तक I think समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number C, principle of safe storage of food. Food के सेफ स्टोरेज के प्रिंसिपल आपको बताने। आप सबको पता है फूड को स्टोर करके रखा जाता है, उसमें प्रिजर्वेटिव मिलाकर रखा जाता है ताकि जैसे कि पिकल से अचार वगैरह है उसको काफ़ी टाइम तक रखा जा सकता है। तो जो फूड अपन स्टोर करके रखते हैं उसके क्या-क्या प्रिंसिपल हैं, यानी सेफ स्टोरेज ऑफ फूड के क्या-क्या प्रिंसिपल हैं वो आपको यहाँ पर मेंशन करने हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा इसके रिगार्डेड क्लासेस, तो डोंट पैनिक, डोंट वरी, आपको कंटिन्यूअसली बने रहना है G1 Education के साथ, आपको अवेलेबल करवाया जाएगा, डोंट वरी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है sign and symptoms of food borne disease. देखिए फूड बोर्न डिजीज यहां पर पूछी है, यानी ओरोफिकल से रिगार्डेड यहां पर है। साइन एंड सिम्टम्स यहां पर पूछा है, तो सबसे पहले यहां पर क्या पूछा है, फूड बोर्न डिजीज। तो सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना होगा कि फूड बोर्न डिजीज क्या होती है, यानी ऐसी डिजीज कंडीशन जो कि फूड के थ्रू ट्रांसमिट होती है, जो आपका इंटेक आप करते हो उसके थ्रू ट्रांसमिट होती है। कौन कौन से डिजीज है उसका एग्जाम्पल आप देंगे, उसके रिगार्डेड फाइनली उसके साइन एंड सिम्टम्स आप मेंशन कर देंगे और आपका क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो जाएगा और आपको फुल, फुल मार्क्स मिल जाएगा। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है विटामिन डी डेफिशिएंसी। देखिए क्वेश्चन आपसे पूछा है विटामिन डी की डेफिशिएंसी। और विटामिन डी की डेफिशिएंसी क्या होती है, सबसे पहले तो विटामिन डी के रिगार्डेड आपको कुछ इंट्रोडक्शन देना होगा कि विटामिन डी क्या है, वाटर सोल्यूबल है, फैट सोल्यूबल है, किस टाइप का ये विटामिन है। काफी अच्छी तरीके से विटामिन सेशन अपन ने लिए थे, तो विटामिन के रिगार्डेड कुम इंट्रोडक्शन आप देंगे। फिर विटामिन डी के रिगार्डेड मैंने डेफिशिएंसी बताई थी और डेफिशिएंसी रिगार्डेड डिसऑर्डर हमने डिस्कस किए थे। उम्मीद है याद होगा, नहीं याद तो जरूर देखिए लास्ट सेशन, और कंप्लीटली कंटिन्यूअसली आपको सेशन अवेलेबल हो रहे हैं, तो don't panic, don't worry, continuously बने रहे G1 Education के साथ। और उम्मीद है सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। तो न्यूट्रिशन के रिगार्डेड ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपको आने चाहिए। तो उम्मीद है आज के सेशन में काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा और काफ़ी कुछ आपको आइडिया हुआ होगा पेपर किस तरीके से पूछा जाएगा। और उम्मीद है दो पेपर अपन ने डिस्कस कर लिया और दोनों पेपर में काफ़ी कुछ आपको समझ आया होगा और काफ़ी कुछ आपको याद होगा। नहीं है याद तो बने रहे कंटिन्यू G1 Education के साथ। कंटिन्यू आपको इस तरीके से कंटेंट और इस तर, इस तरीके से मटेरियल अवेलेबल करवाया जाएगा और कंटिन्यूसली पढ़ते रहिए। Wish you all the best, thank you very much for joining. Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर ले ताकि इसी तरीके से कंटिन्यूसली सेशन आपको अवेलेबल हो सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट पेपर को लेकर, नेक्स्ट टॉपिक को लेकर, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन को लेकर बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए बने रहे G1 Education. Thank you very much.